भारतीय क्रिकेट टीम 6 दिसंबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सिडनी क्रिकेट ग्राउंड पर उतरी, 3 मैच की T20 series का दूसरा मैच खेलने। सीरीज में 1-0 से आगे टीम इंडिया के कप्तान virat kohli ने Toss जीता और पहले फील्डिंग का फैसला किया। इसी के साथ एक डिबेट शुरू हो गई कि क्या कप्तान कोहली का ध्यान अगले साल होने वाले वर्ल्ड T20 पर नहीं बल्कि फुटकर फुटकर द्विपक्षीय सीरीजें जीतने पर है। ये डिबेट क्यों शुरू हुई, आइए जानते हैं। 2019 का बेंगलुरु T20। 22 सितंबर 2019 को भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ बेंगलुरु के मैदान पर T20 match खेलने उतरी थी। virat kohli ने Toss जीता, पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। Toss के वक्त कोहली ने कहा, हम जानते हैं कि चेस करने के मामले में हम दुनिया की बेहतरीन टीम्स में से एक हैं। अब हम चाहते हैं कि पहले बल्लेबाजी करते हुए अपने खेल को मजबूत करें। बेशक हर मैच का नतीजा मायने रखता है, लेकिन अब हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर भी निकलना चाहते हैं। साथ ही वर्ल्ड T20 भी आ रहा है, Toss तो आपके बस में होता नहीं है, तो हम चाहते हैं कि हम हर परिस्थिति में बेहतर खेल दिखा सकें, चाहे पहले बल्लेबाजी हो या बाद में। Toss के वक्त लगा कि कप्तान बड़े जिगरे वाले हैं। खैर, मैच में भारतीय टीम पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 9 विकेट खोकर 134 रन ही बना सकी। दक्षिण अफ्रीका ने मैच 9 विकेट से जीत लिया। इस एक हार ने ही कप्तान कोहली को वापस कंफर्ट जोन में पहुंचा दिया। कहां तो लग रहा था कि कोहली अब बार बार Toss जीतकर पहले बल्लेबाजी लेंगे ताकि इस पक्ष को मजबूत किया जा सके, और कहां कोहली इसके बाद Toss जीतकर पहले बल्लेबाजी लेना ही भूल गए। कंफर्ट जोन में कप्तान। इस मैच के बाद कप्तान कोहली ने 5 बार Toss जीता। इसमें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरा T20 भी शामिल है। हर बार टारगेट चेस करने का ही फैसला लिया। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दूसरे T20 में virat kohli के पास अच्छा मौका था कि वो पहले बल्लेबाजी का फैसला लेकर टीम की क्षमता को परख सकते थे, क्योंकि टीम पिछले 2 मैच यानी कि तीसरा वनडे और पहला T20 जीतकर कॉन्फिडेंस से लबरेज थी। लेकिन सीरीज जीत के लालच में वो Toss जीतकर फिर से कंफर्ट जोन में ही रह गए। virat kohli की कप्तानी में भारतीय टीम ICC champions trophy 2017 के फाइनल्स में हारी, फिर वर्ल्ड कप 2019 के सेमीफाइनल्स में हारकर बाहर हुई। अब 2021 में T20 world cup है, न जाने किस मैच में टीम को पहले बैटिंग करनी पड़ जाए। उस मैच के लिए टीम की तैयारियां कितनी मुकम्मल हैं, ये तो कप्तान कोहली और टीम मैनेजमेंट ही जाने। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी अभिषेक ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।
फेसबुक पर क्या फैला, ट्विटर पर कौन हुआ ट्रोल, यूट्यूब की ट्रेंडिंग से लेकर इंस्टा के सब झोल, सोशल मीडिया की हर उठापटक एक जगह। सोशल लिस्ट सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे The Lallantop पर।